Elvish Yadav भाग रहा था, Rajsthan Police ने धर दबोचा, आधी रात को एल्विश को पकड़ लिया गया है। नोएडा पुलिस जारी है उसे पकड़ने के लिए, क्योंकि Elvish Yadav ट्रेन लेकर कोटा से सीधा लैंड करने जा रहा था लंदन में। <laughs> ये मीडिया फैला रही है। अरे यार क्या यार, रोहित शर्मा का जो फेमस डायलॉग है, मीडिया ने ये चीज़ें फैला दी है, लेकिन सच्चाई कुछ और है। दरअसल कोटा में Elvish Yadav को पकड़ा गया था कुछ टाइम पहले, दो घंटे पहले अब से। तो वहाँ पर पुलिस जब चेकिंग कर रही थी तो एक कार में Elvish Yadav बैठे हुए थे, उनका नाम पूछा तो पुलिस को याद आ गया कि भैया इस टाइम Elvish Yadav की खबरें चल रही है, कहीं Elvish Yadav वांटेड है और इसे सीधा पकड़कर हम नोएडा को देते हैं। तो फटाफट पुलिस ने कॉल लगाई नोएडा में और नोएडा एसपी डीएसपी से बात करने के बाद आ, उसको छोड़ दिया गया। नोएडा पुलिस बोलती है कि भैया अभी इस पर इल्ज़ाम लगे हैं, जुल्म पक्का नहीं हुआ है कि भैया इसने ही किया हो, अभी इल्ज़ाम लगे हैं, ना ही ये वांटेड है कि आपने इसे पकड़ लिया, तो ऐसा कुछ नहीं है। अगर ऐसा कुछ है तो Elvish Yadav खुद बोल रहे हैं कि मैं सरेंडर कर दूंगा अगर मैं ऐसी चीज़ों में सही साबित होता हूं तो। तो इसके बाद Rajsthan Police है वो Elvish Yadav को छोड़ देती है। लेकिन भैया मीडिया को सलाम है जो बोल रही है कि बस अब नोएडा पुलिस निकलने वाली है, यहाँ तक पहुंच चुकी है और जल्द ही एल्विश को राजस्थान के कोटा से पकड़कर जेल में डालेगी, दस साल के लिए सजा करेगी। वाह भैया वाह, क्या बात है मीडिया वालों की। मीडिया वाले तो ये भी बोल रहे थे कि ट्रेन सीधा लैंड करेगी लंदन में, कोटा वाली ट्रेन लंदन पहुंचेगी, <laughs> कुछ ऐसी चीज़ें मीडिया वाले बोल रहे थे। लेकिन यहाँ पर एक और ऑडियो वायरल हो रही है जिसमें कि चर्चा चल रही है कि एल्विश को इतने में सांप देना है, एल्विश इतने में सांप लेते रहते हैं, अठारह हज़ार तीस हज़ार इतना उनको बेनिफिट होता है। अरे भैया अकल के अंधो, जो बंदा खुद दिन में छः से सात लाख कमाता है स्टोरी डालकर ऐड करके, बिग बॉस में उसे बुलाया गया, सलमान खान के सामने कल वो शूट करके आया है उनके साथ, वो बंदा दिन में पाँच सात लाख रुपए कमाने वाला, महीने के करोड़ों कमाने वाला, पंद्रह हज़ार तीस हज़ार में सौदा करेगा। तो इस तरह से पागल बनाया जा रहा है। तो आप क्या बोलेंगे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। लेकिन Elvish Yadav की आंधी ने सबको हिला के रख दिया है और जो पुलिस कल तक पकड़ने की कोशिश कर रही थी, आज वो बोल रही है कि नहीं भैया अभी तक जुल्म साबित नहीं हुआ है, तो ये हमारी तरफ से वांटेड नहीं है, अभी गहन जांच है वो चल रही है। क्या बोलेंगे आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। और इसके साथ हम लगातार आपको Elvish Yadav की अपडेट दे रहे हैं, आपने second NEWS को सब्सक्राइब कर लेना है और फॉलो कर लेना है।